स्टड़ी बात में आपका स्वागत है फ्रेंट्स आज हम डिसकस करने बुजा रहे हैं साइलोगिजम फ्रेंट्स यह जो टॉपिक है पहले मैं आपको बताना चाहूंगा यह डिफिकल्ट भी है और इजी भी है इसलिए मेरी कोशिश रहेगी क्योंकि यह काफी लंबा होने इसको समरीने के लिए काफी इसमें चीजी है तो आज पहले मैं बेसिक से शुरू करूंगा एक दो वीडियो बेसिक क्योंगी फिर आपको कंटिनू जो लेवल है अपका उसके रिकॉर्डिंग चालूंगा तो फ्रेंट्स पहले है जो टॉपिक है साइलोगिजम इसमें सब और से पहले एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा जो बहुत ज्यादा इंपोर्टन्ट है वो है यह आप हमेशा एक चीज जया रखना Suppose ये एक गिलास है ठीक है जी ये गिलास पूरा पानी का बरा हुआ है ठीक है जी और दूसरा गिलास है ये पानी का हाफ बरा हुआ है ठीक है जी एक चीज हमेशे जा रखना जो पूरा बरा हुआ है पानी का गिलास वो आदा भी बरा हुआ है अगर मैं पहुंग यह पूरा बरा हुए पानी का गिलास है तो मैं यह भी कह सकता हूं कि यह आदा बरा हुए है लेकिन जो दूसरी एक्जामपल है कि पानी का जो गिलास है वो आदा बरा हुए है अगर जी आदा बरा हुए मैं कभी नहीं बहुत सकता कि यह पूरा भी बरा ह जो आदा है वो कभी पूरा नहीं हो सकता है, जो पूरा है वो आदा भी बरा हो सकता है, तो पहले यह चीज एक जयाद रखना मेरी, क्योंकि काफी जगे पे आपको यह चीज़े बताऊगा, तो फ्रेंट्स, आज सबसे पहले टापक में, फॉस्त जो पॉइंट हमने डिसकस क करना है, वो है ALL A, R, B, ठीक है जी, अब ALL A, R, B का सबसे पहले, सबसे पहले इसमें होता क्या है, आपको एक स्टेट्मेंट दे रखी होगी, उसके बाद उसके conclusions वहींगे, आपको बताना है कौन सा conclusions है ही है, कौन सा गलत है, पहले हम basic चीज़े समझेंगे, ALL A, R, B, सबसे फ आरे जो A है, वो भी है, आपने भी diagram friends ऐसे बनाना है, जैसे मैं बना रहा हूँ, मतलब जब बनाना शुरू करना है, ALL A, R, B, तो ऐसे बनाना है, तो इसकी diagram कैसे बनेगी, ALL A, R, B, जी जो सालोगिजम है, इसमें हमिशा जा रखना, हम इसको बोलते है, no brain diagrams, इसमें अपनी औ है, उसने हमें statement में बोला है, ALL A, R, B, अगर मैं बोलूँ के सारे A, B है, और मैं conclusion में बोलूँ, conclusion में, बताईए, के sum A, R, B है, देखे friends, अगर सारे A, B है, तो मैं ये भी बोल सकता है, कुछ A, B है, जैसे मैंने बोला कि पानी का पूरा गलास बढ़ा हो, तो वो आदा भी है अगर मैं बोलूँ के सारे A, B है, तो मैं ये भी बोल सकता है, कुछ A, B है, second, अगर मैं बोलूँ, sum B, R, A, friends, फेरिस में देखिए, अगर मैं इसी चीज़ को थोड़ा सा riffle में मैं बना दूँ, जैसे pen का riffle होता है, तो मैं माल लेता हूँ कि ये जो पार्ट है, ये A है, त तो मैं कह सकता हूँ कि ये देखी B, बीच में आ रहा है, तो मैं कह सकता हूँ कि sum B, R, A, के कुछ B, A, B है, ठीक है जी, एक जी या रखना, ऊपर को एक normal चीज बताता हूँ, normal questions में, ऊपर को सारे all है, और नीचे को sum के cases है, ऊपर के सारे all cases है, नीचे को है, sum के cases, जैसे all A, B, नीचे को हैंगे, sum B, R, A, yes, sum B, R, A है, जैसे मैंने एक diagramन होता हूँ, all A, R, B, ठीक है जी, और all B, R, C, तो ऊपर को all रहेंगे, नीचे को sum रहेंगे, जैसे all A, R, B है, तो all A, R, C भी रहेगा, अगर all B, R, C है, ठीक है जी, तो all A, R, B है, all A, R, C भी है, अगर नीचे को रहेंगे, sum C, R, B भी है, sum C, R, A, B है, sum B, R, A भी है, तो नीचे को sum के cases रहेंगे, ऐसे diagram में, अब second चीज़ देखते हैं, friends, एक चीज़ आखना, ये तो है normal cases, एक इसमें normal cases होते हैं, एक normal cases होते हैं, दूसरे होते है possibilities cases, possibilities cases, possibilities cases, possibilities cases में और normal में ये फरक होता है, मैंने बोल दिया, suppose, कि बाहर बारिश हो रही है, अगर मैं ये बोलू, बाहर बारिश हो रही है, तो मैं अगर ये बोलू कि शायद आज बारिश हो, तो बड़ी awkward सी बात हो जाएगी, क्योंकि बारिश तो already हो रही है, तो वहाँ पर मैं ये चीज़ नहीं use कर सकता, कि possibility वहा अपना हमने डूंट नहीं होती है, इसमें can वाले cases होती है, may, might, if वाले cases, ये सारे cases, जहाँ पर may, might, यहाँ पर possibility की cases, can, may, ये सारे possibility की cases होते हैं, जी तो अभी discuss हम उपर कर रहे थे, ये नॉर्मल cases थे, अब मैं बताता हूँ, possibility की cases का मतलब क्या है, suppose, अब जैसे हम अभी discuss किस करें है, A, R, B, all A, R, B, अगर मैंने बोल दिया, all A, R, B, और मैं question में पूछ रहा हूँ, all A, R, B, is a possibility, देखे, all A, R, B, हमें normal में दे रखा है, अगर already बारिश हो रही है, तो मैं कैसे कह सकता हूँ, कि शायद अज बारिश हो, अगर already A, सारे B है, तो मैं ये नहीं कह सकत है कि all A, R, B, is a possibility, तो शायद सारे A, B हो, तो ये गलत हो जाएगा, जो चीज नॉर्मल में सही होती है, वो possibility में गलत हो जाती है, क्योंकि सम्भावना हम वहीं पर ढूनते हैं, जहां पर normal cases नहीं होते हैं, अगर मैं बोलू, all B, R, A, is a possibility, possibility, अब इसमें देखिए, जब भी friends आपको conclusion में दे रखा कि इसा possibility, हमने हमेशा से possibility की diagram बना के देखनी है, first step मैं आपको बता दू, first step अपने क्या करना है, possibility cases में, first diagram बनानी है, second statement चेक करनी है, statement, third में देखना, अगर सारे जो conclusions, अगर statement सारी सही है, सारी statement सही है, तो हो तो हमारा question, yes, ठीक होईगा, otherwise, अगर गलत हारी है आपकी diagram के recording, तो हमने no करना है, तीन step लेने है, diagram बनानी है, statement चेक करनी है, फिर उसके बाद डिसाइड करना है, कि वो सही है, कि गलत है, अब जैसे, मैंने, हम discuss करे थे, all A are B, ठीक है जी, और question पुछने है, all B are A is a possibility, सबसे पहले हमने, all B are A is a possibility की diagram बनानी है, व अब all A, A तो ही है, सारे B, A कब होएंगे, जब इसके बिलकुल उपर मैं B बना दूँगा, देखिए, अब ऐसे ही मैंने diagram बना दी, जिसमें all B are A है, देखिए, बिलकुल उपर, और, अब सबसे पहले मैंने क्या कर रहा है, first step मैंने diagram बना दी, second, अब statement, statement चेक करने है, statement क्य आ थी, statement थी, all A, R, B, तो statement भी सही है, क्योंकि अगर मैंने diagram ऐसी बनाई है, जैसे all B are A नजर आ रहा है, तो all A, R, B statement भी सही होगी, जब diagram भी सही बनी है, statement भी सही है, तो हमारा conclusion क्या होगा, सही, तो all B are A is a possibility, वो हो जाएगा हमारा सही, second, एक बहुत important चीज, अब देखिए अब यहाँ पर हम डिसकस कर रहे थे, कि all A are B, अब देखिए, मैं नीचे बना रहेता हूँ, जैसे suppose हमने diagram बना रही थी, all A are B, अब वो question में पूछ रहे है, some B are not A, देखिए friends, उसने सिरफ बात करी है, all A are B, कि सारे A B है, question में पूछा है, some B are not A, बताईए सही है, गलत है, अगर आप देखोगे यहाँ पर, आपको नज़र आएगा कि कुछ B, A नहीं है, लेकिन हमने question में क्या दे रहे है, all A are B, उसके बारे में उसने कुछ नहीं बताया, तो starting में मैंने बताया, यह no brain diagram, अपनी और से दिमाग नहीं जूट करना, यह चीज हमने दे नहीं रहे है, तो यह क्या होगा हमरे पास, यह गलत होगा, यह कब सही होगा, संभावना हम तब डूंडेंगे, जब, मतलब यह किसे, जब, जैसे all A are B है, question में देखा है, some B, R, not A, is a possibility, फिर हम संभावना डूंडेंगे, फिर हम दूसरा जो चीज नहीं दे रहे हैं, फिर उसके बारे मे नहीं दे रखा, ठीक है, friends, हो सकता, first time में आपको कुछ काफी confusion हो, लेकिन जब आप 3-4 वीडियो में बना दूंगा, इसके उपर आपको समझ आना शुरूँगा, जब questions कराऊंगा, और ज्यादा समझ आएगा, इसमें, ठीक है, friends, इसी समझ से हम एक question करते हैं, question है, हमारे all cakes are ice cream, ठीक है जी, all cakes are ice cream, देखे कैसे बनाएंगे, मैं यहाँ पर cakes बना दूंगा, all cakes क्या है, सारे cakes है, ice cream, ठीक है, second day रखा है, all ice creams are toffees, सारी ice cream toffees है, तुझे इसके उपर बनेगा, सारी ice creams, क्या है, toffees है, ठीक है जी, अब question में क्या पूछा है, उसने, उसने पूछा है, all cakes are toffees, सारे cakes toffees है, देखे, friends, उपर को मैंने आपको बताया, सारे all cases होते है, तो सारे cakes, देखो, सारे cakes को cover कर रखा है, toffees ने, तो all cakes are toffees, all cakes are toffees भी है, तो यह सही हो गया, second है, all toffees are ice cream, वो कह रहा है, कि सारे toffees, क्या ice cream है, देखे, नीचे को हमने पताया कि some की cases होते है, normal में, possibility में अभी यहाँ पर कहीं, और possibility ने दे रखा, normal में सारे नीचे some की cases होते है, तो उसने उपर से दिखे, toffees यहाँ पर है, और ice cream नीचे है, देखे, यह सारे toffees तो ice cream नहीं है, नजर भी आ रहा है, क्योंकि हमने बताया कि नीचे को some की cases है, all All Toffees Are Ice Creams? All Toffees Are Ice Creams नहीं है तो ये हमारे पास गलत हो जएगा तो question में उसमें दे रखा कि बताइए first सही है, second सही है, दोनों गलत है या फिर दोनों सही है तो हमारा क्या इसमें अंसर आएगा कि first हमारे जो first है वो सही है friends इसमें चार पार्ट है, जैसे all ARB, second part आप मैं डिस्कस कर रहा हूँ इस वीडियो में दो डिस्कस करूँगा, दो मैं next वीडियो में डिस्कस करूँगा उसके बाद मैं questions के उपर ही आ जाऊँगा, ठीक है जी, उसके बाद आपको either वाला case भी समझाँगा, वो अलागे वीडियो में लेके आऊँगा देखें, एक है sum ARB, तो इसकी डाइगरम कैसे बनेगी friends, ऐसे बनेगी, sum ARB, sum ARB का मतलब सिर्फ ये portion जो share हो रहा है, कुछ AB है, question में क्या दिर्खा है, कुछ AB है अगर मैं आप बोलू कि sum ARB, conclusion में पूछता है, sum B, R, A, वो सही हो देगा, क्योंकि अगर ये कुछ AB है, तो कुछ B भी A है यहाँ पर, अगर वो पूछता है, कि sum AR not B, अब वो पूछ रहा है कि कुछ AB नहीं है, friends, यहाँ पर देखिए, उसने देखे अरखा है सिर्फ इतना portion, हमने यहाँ तक ही सीमित रहना है, normal cases में, possibility में अभी यहाँ पर नहीं discuss रहा, next tips भी आप, जो step में बताऊँ का, देखिए, यहाँ पर सिर्फ इतनी बात करिए, कि sum ARB, तो it means, यहाँ पर sum AR not B की बात उसने नहीं करी, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है दी, हमें ने पता कि से sum AR not B है जा नहीं है, अगर वो पूछ ले, sum B are not A, तो वो भी हमारा गलत हो जाएगा, लेकिन अगर वो पूछता है, अगर वो कहता है कि sum AR not B is a possibility, तो उस case में क्या है, फिर हम संबाबना देखेंगे, फिर देखेंगे, कि ऐसी कोई संबाबना, पहले diagram बनाएगे, diagram तो ऐ ऐसे ही बनेगे इसमें भी, इसमें भी diagram ऐसे ही रहेगी, अलग से, तो sum AR B मुझे ये sum AR not B नजर आ रहा है, पहले मैंने diagram बनाई, ठीक है जी diagram तो यही रह जाई, फिर मैंने statement चेक करनी है, कि मुझे जो नजर आ रहा है कि sum AR not B, मेरी statement है sum AR B, तो sum AR B भी change नहीं हुआ, it means जो जो नो step पकर clear हो जाते है, तो sum AR not B is a possibility, yes, ये सही हो जाएगा, अगर वो पूछता है, sum AR not A is a possibility, तो वो भी, sum AR not A, वो भी देखी हमें समभावना में diagram, तो यही रहे जाए कि sum AR not A is a possibility, yes, समभावना है, समभावना में हमने, हमने फिर, जब समभावना दे रखिया, फिर हमने दूसरे नजरिये से देखना है, otherwise normal cases में जो दिया हुआ है, उसके उपर ही सीमिती रहना है, वहाँ पर no brain diagram यूज होएगी, और possibility की question में little bit diagram, little bit हमारा brain यूज होएगा, ठीक है जी, अब देखी friends, यहा बढ़ ढ़रा है, gems है, some pairs are gems, उसमे गते है, some gems are ornament, some gems are ornament, or लिक दिया, यह तो हमारा बन गया, statement, अब बो पूछ रहा है, some gems are peels, कोई some gems है, यह some gems are peels है, यह की, इसके साथ यह share कर रहा है, हमने देखना कि यह जीए adjacentize, some gems के साथ peels की यह जीएzen बन रही है, तो लो बन रही ह second पर पूछ रहा है some ornaments are gems some ornaments ornament और gems में यह चीज बन रही है some ornament भी gems है तो यह भी सही हो जएगा लगिन अगर वो friends पूछता के some pairs are ornaments अगर question में यह पूछता some gems are ornaments देखे some sorry pairs are ornaments इन दोनों में ऐसी चीज नहीं बन रही है ठीक है जी क्योंकि ये पी ओ के सार बिल्कुल भी टैच नहीं होता है ये गलत हो जाएगा ठीक है फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स मैं देरे जेरे आपको ये टॉपिक थोड़ा मैं बहुत बड़ी विडियो नहीं बनाना चाहता तो फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और राइट आइकन को में जो बटन है उसको दबाना मत बूलिए जिसके साथ और लोगों को इसकी बेनफिट में परक्त सके है तो फ्रेंड्स थैंक्स की की वर वाची बागी वैरोगोगोगोगर ये खौलत आप खेच्वक ट्बार कें की पकल सूल अगरेब कि यह में चैंलीाओ ओ ऐसकलाएब की जाह रोग्म की शवतवरोगाब जय कर न मावे टीनृएब केश हो तो एको एक कि रएकिए रहीं में पूलतला स्तलोस दूलत ह